Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz. और जिस अलर्ट का बच्चे बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, बहुत सारे मैसेजेस, बहुत सारी ईमेल्स और इनफाइनाइट क्वेरीज थी कि सर FMS के फॉर्म्स कब आ रहे हैं, तो फाइनली एक गुड न्यूज़ है आप सबके लिए कि FMS Delhi University के फॉर्म्स आ चुके हैं। तो क्या है पूरा प्रोसीजर, वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, एंड तक जरूर देखना ताकि सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और प्लीज याद से हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, वहां पे आपको कैट एमबीए के मॉक्स एंड वीडियोस मिलते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हैं, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन, हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी बज। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें FMS के बारे में, तो FMS के फॉर्म्स आ चुके हैं और जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, that is going to be twentieth January 2023। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज इन्होंने बोल दी है कि लास्ट डेट का वेट बिल्कुल मत करना, because possible congestion की वजह से हो सकता है कि आप आपकी फॉर्म फिलिंग कंप्लीट ना हो पाए। तो आप इससे एटलीस्ट वन वीक पहले, फोर फाइव डेज पहले तो मिनिमम आप अपना फॉर्म सबमिट कर दोगे अगर आप FMS के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें FMS की, तो FMS कॉलेज को किसी भी तरीके की कोई इंट्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है। इंडिया के टॉप MBA कॉलेजेस में ये आता है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के नॉर्थ कैंपस के अंदर कमला नगर के पास ये कॉलेज सिचुएटेड है। अगर मैं बात करूं इसके कैंपस की, तो बहुत ही अमेजिंग दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो नॉर्थ कैंपस है बहुत ही सॉट आफ्टर कैंपस होता है। And over the years faculty of management studies एक बहुत ही प्रीमियम कॉलेज बन चुका है MBA एजुकेशन के अंदर। और इसकी सबसे अच्छी तो इसकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है। अगर हम टॉप आईएम्स के साथ इसको हम कंपेयर कर सकते हैं, उतना लेवल FMS का अब हो चुका है। अगर फ्रेंड्स हम बात करें इंपॉर्टेंट प्रोग्राम, तो यहाँ पे आपको अप्लाई करना है two year full time program के लिए, जिसको MBA का प्रोग्राम भी कहते हैं। रेजिडेंशियल कॉलेज के अंदर नहीं है, because Delhi university के अलग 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 जगह पर उनके हॉस्टल्स हैं, आप वहां रह सकते हो, आप अपने प्राइवेट हॉस्टल्स में रह सकते हो। कॉलेज में रहना यहाँ पे मैंडेटरी नहीं होता। और भी कई सारे प्रोग्राम्स हैं जिनको आप देख सकते हो। अगर फ्रेंड्स हम एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो मिनिमम आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए after twelve years of formal schooling, जिसमें आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और जो एस सी एस टी बच्चे हैं उनके लिए पासिंग मार्क्स होने चाहिए। O B C, P W D and C W category के बच्चों के लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आप फाइनल ईयर में भी हो अपनी ग्रेजुएशन के तो भी आप एलिजिबल हो, सिर्फ कैट स्कोर लेगा। और कैट स्कोर कितना होना चाहिए इसके बारे में भी हम बात करेंगे। और आपको सेपरेट फॉर्म FMS का भरना पड़ेगा, जैसे कि मैंने बोला था कि यहां पर आपको लिंक FMS की वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा, यहां पे आपको जाना है। इससे पहले आप रजिस्ट्रेशन के ऊपर जाओ, आप बुलेटिन MBA के ऊपर जाओगे, इसको थॉरली पीडीएफ को रीड करोगे, उसके बाद ही आप अपनी फॉर्म फिलिंग शुरू करोगे।
तो फ्रेंड्स अगर एडमिशन प्रोसीजर के बारे में बात करें तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाता है on the basis of the CAT score. किस किस तरीके से वेटेज देते हैं वो मैं अभी आपको बताऊंगा। नेक्स्ट राउंड में बच्चों को पर्सनल इंटरव्यू, एक्सटेम्पोर और जो भी एसओपीज लिखवाए जाते हैं फॉर्म में उन पर डिस्कशन होती है और फिर एक फाइनल कॉम्पोजिट स्कोर बनता है। फाइनल कॉम्पोजिट स्कोर भी किस तरीके से बनता है इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कैट सेक्शन में, अगर कैट के बेसिस पे इनको शॉर्टलिस्ट करना है तो उसके लिए क्या करते हैं, क्वांट्स के सेक्शन को 30% वेटेज दी जाती है, डीआईएलआर को 30% वेटेज दी जाती है एंड वर्बल को मैक्सिमम 40% वेटेज दी जाती है। और जो फीमेल कैंडिडेट्स है डाइवर्सिटी मेंटेन करने के लिए उनको five percent, five marks additional दिए जाते हैं। तो इस बेसिस पे ये सबसे पहले कैट के ऊपर ये शॉर्टलिस्ट करते हैं। कट ऑफ क्या रहती है अभी हम आगे बात करेंगे। सो, एक बार जब ये बच्चों को बुला लेते हैं सेकेंड राउंड के लिए तो उसके बाद ये किस तरीके से वेटेज देते हैं, तो कैट स्कोर को, not percentile, CAT score को 50% वेटेज दी जाती है, टेंथ क्लास के मार्क्स को 10% वेटेज दी जाती है और किस किस तरीके से देंगे इन्होंने बताया। ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स को 10% वेटेज दी जाती है, एसओपी के ऊपर डिस्कशन को 10% वेटेज दी जाती है, एक्सटेम्पोर को 5% वेटेज दी जाती है, पर्सनल इंटरव्यू को 15% वेटेज दी जाती है। किसी भी तरीके से वर्क एक्स की कोई अलग वेटेज नहीं है, उसको अगर इन्होंने इंक्लूड करना है तो वो पर्सनल इंटरव्यू के अंदर ही करेंगे। एंड फीमेल कैंडिडेट्स को एडिशनल 5 मार्क्स दिए जाएंगे जो कि इंटरव्यू में अपीयर होंगी, उन सब को फाइव पर फाइव मार्क्स एडिशनल दिए जाएंगे। अगर फ्रेंड्स हम सीट मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो टोटल 251 सीट्स हैं। तो सबसे पहले अनरिजर्व में 101 है, एससी में 37 है, एसटी में 19 है, ओबीसी में 69 है, ईडब्ल्यूएस में 25 है। बाकी आप देख सकते हो पीडब्ल्यूडी एंड सीडब्ल्यू कैटेगरी के अंदर 12, 12, 12 फॉरेन स्टूडेंट्स और वार्ड कोटा के अंदर भी 6 6 सीट्स है। अगर फ्रेंड्स हम कट ऑफ के बारे में बात करें तो यहाँ पे आती है बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो एफएमएस की जो कट ऑफ है वो 98, 99, 99 से ऊपर कहीं भी वेरी कर सकती है। अगर आपका 98 प्लस स्कोर है तो आप एफएमएस का फॉर्म भर सकते हो, आपके पास चांसेस है, प्रोवाइडेड आपके बाकी सब भी मार्क्स अच्छे हैं, जैसे टेंथ, ट्वेल्थ और जो भी चीजें हैं वो अकेडमिक्स आपकी अच्छी हैं, तो एफएमएस कन्वर्ट होने के चांसेस आपके अच्छे हैं। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हो तो आपकी जो कट ऑफ है वो 50 से लेकर 90 हो सकती है, depending on your category. For example अगर हम जनरल के बारे में 98, 99 के बारे में बात करें तो ईडब्ल्यूएस की इससे थोड़ी सी कम होगी, बहुत ज्यादा कम नहीं होगी। ओबीसी की जो रहती है वो 90 के अराउंड रहती है, प्लस माइनस 5 रह सकती है, 90 से 95 और 85 से 90 के बीच में भी जा सकती है, कहीं भी वो एफएमएस की डिस्क्रिप्शन है। और बाकी सारी कैटेगरीज की भी इससे कम रहती है। तो इस तरीके से इसकी कट ऑफ रहती है। लेकिन हाँ, अगर आप जनरल कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हो तो 98 से 99, 98 प्लस मिनिमम और 99 से ऊपर है तो आपको बेनिफिट ही मिलेगा। इतनी अगर आपकी कट ऑफ, इतने आपका कैट स्कोर आया है या इतनी परसेंटाइल आपकी आई है तो डेफिनेटली आपको एफएमएस में अप्लाई करना चाहिए। अगर फ्रेंड्स हम फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो ये तो सबसे ल्यूक्रेटिव चीज़ है इसकी, क्योंकि सेमेस्टर फीस अराउंड फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है, यानी कि टोटल फीस सिर्फ और सिर्फ दो लाख रुपए। और अब इसकी आती है, हम बाकी सारी चीजों के भी बारे में बात करेंगे प्लेसमेंट्स की, लेकिन इससे पहले कुछ इंटरेस्टिंग चीजें देखें हम कि लीडरशिप टॉक्स भी आपको एफएमएस में देखने के लिए मिलते हैं कि आप देख सकते हो कि बीसीसीएल और नेस्ले और ANZ and Reliance and EY, Deloitte, Benetton, Berger, Pinkerton, Need India, Service India, sorry Citicorp Service India और शिंडलर इलेक्ट्रिक, ऐसे बहुत सारी कंपनीज के जो टॉप एग्जीक्यूटिव्स है वो आते हैं लीडरशिप टॉप टॉक्स करने के लिए। उसके बाद आप वर्कशॉप्स भी देख सकते हो, बहुत सारी वर्कशॉप्स भी ऑर्गेनाइज होती है, चाहे वो आईसीआईसीआई ने की है, ड्यून एंड ब्रैडस्ट्रीट ने करी है, सीएमओ फैक्ट्री ने करी है, या जनरल मिल्स ने करी है, केपीएमजी ने करी है, मैड ओवर मार्केटिंग ने करी है, डिलॉइट ने करी है। सोसाइटीज भी आप देख सकते हो, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटीज के अंदर सोसाइटीज का बहुत ट्रेंड होता है। सोसाइटी का मतलब होता है क्लब्स। तो अगर आप देख सकते हो कि यहाँ पे alumni relation society, consulting club, cultural society, finance society, scholastic council, system society, entrepreneurship cell, fiesta, H R and OB society, sports society, marketing society, इन सारी सोसाइटीज का भी आप पार्ट बन के अपने सीवी को भी और इंप्रूव कर सकते हो। और फ्रेंड्स अब आती है इसकी प्लेसमेंट्स, यानी कि दो साल दे के और सिर्फ दो लाख रुपए फीस दे के आप देख सकते हो कि placements mean CTC thirty two lakh rupees है, जो कि ऑलमोस्ट टॉप आईएम्स जितना ही है, या कुछ कुछ आईएम से तो बहुत ज्यादा भी है। और अगर हम मीडियन सीटीसी के बारे में बात करें तो थर्टी लाख पर एनम था। एवरेज टॉप 25% को almost almost 50, that is too too high, मतलब बहुत ही अच्छा है। और एवरेज टॉप 50% बच्चों का 40 प्लस की सैलरी थी, यानी कि बहुत ही अमेजिंग रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट को बोले हम देखें तो इतनी अच्छी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट शायद ही आपको किसी और कॉलेज में देखने के लिए मिले। 20 लाख से ज्यादा के 95% ऑफर्स थे। तो फ्रेंड्स अगर डोमेन स्टैटिस्टिक्स के बारे में बात करें तो आप देख सकते हो कंसल्टिंग एंड जनरल मैनेजमेंट में 76 गए थे मैक्सिमम बच्चे, ई कॉमर्स आईटी ऑपरेशंस में 61, फाइनेंस के अंदर 30 एंड एसएनएम के अंदर 25। वर्क एक्सपीरियंस आप देख सकते हो मैक्सिमम बैच फ्रेशर्स का है 110 स्टूडेंट्स का, उसके बाद 0 से 1 ईयर वाले 51 है, 1 से 1.5 साल वाले 22 थे, अ, 1.5 से 2 साल वाले 32 थे, 2 से 3 साल वाले 30 प्लस थे और 3 साल से ज़्यादा वाले 12 बच्चे थे। एंड आप कॉम्पनसेशन स्टैटिस्टिक्स भी देख सकते हो, एवरेज, अ, लास्ट टाइम 26.2 था जो इस बार बढ़ के 32.4 हो गया। ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट ये 20-30% का इंक्रीज है, 30% ऑलमोस्ट ये बढ़ गया है। मीडियन भी आप देख सकते हो 24 से बढ़ के 30 हो गया। एवरेज सीटीसी ऑफ टॉप 100 31.8 से बढ़ के 43.7 हो गया। And average CTC of top 25% 38.6 से बढ़ के 48.4 हो गया। हाईएस्ट डोमेस्टिक 58 था, एवरेज सीटीसी 43.7 था टॉप 100 का, 37% इंक्रीज हुआ है, अ, ये। और कॉम्पनसेशन अक्रॉस एक्सपीरियंस भी आप देख सकते हो, फ्रेशर्स का 22.9 से बढ़ के 28.4 हो गया, 0 से 12 मंथ्स वालों का 28 से बढ़ के 32 हो गया। एंड अगर हम देखें दो से तीन साल वालों का और डेढ़ से दो साल वालों का, इनकी भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। थर्टी से बढ़ के थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव हो गया, ट्वेंटी फाइव से बढ़ के थर्टी फाइव पॉइंट थ्री हो गया। ये सारे नंबर्स सिंपल नहीं है, ये बिल्कुल मैजिकल नंबर्स है किसी भी कॉलेज के लिए। और आप टॉप रिक्रूटर्स की लिस्ट भी अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हो। ऐसी शायद ही कोई टॉप कंपनी हो जो एफएमएस में ना आती हो रिक्रूट करने, चाहे एक्सेंचर है, अडानी है, अमेजॉन है, अमेरिकन एक्सप्रेस है, एशियन पेंट है, सिटी बैंक है, बायजूस है, डिलॉइट है, एचसीएल है, एचडीएफसी, आप गिनते गिनते थक जाओगे, लेकिन टॉप रिक्रूटर्स की लिस्ट खत्म इनके पास यहाँ पे नहीं होगी। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था एफएमएस के बारे में। तो अगर आपको इसका फॉर्म भरना है तो ट्वेंटी जनवरी लास्ट डेट है। अगर आपके कैट स्कोर अच्छा है, टेंथ ट्वेल्थ अच्छी है, तो डेफिनेटली आप एफएमएस के अंदर अप्लाई कर सकते हो। सो अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन कर सकते हो और आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। और अगर आपको किसी भी Pendrive course, live course या किसी भी टेस्ट सीरीज में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.